तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 4th Semester के यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर के ज्योग्राफी यानी कि भूगोल के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में जो परीक्षाएँ हैं ज्योग्राफी की यानी कि भूगोल की जो परीक्षा होने वाली वो एमसीक्यू बेस पे होने वाली है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है और आपको कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, बी आपका द्वितीय वर्ष यानी कि बी सेकेंड ईयर है, सब्जेक्ट भूगोल है, सेमेस्टर आपका चतुर्थ यानी फोर्थ है, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन की ओर और प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है इकोनॉमिक्स जियोग्राफी। ओके, तो पहला प्रश्न है कि, अ, कृषि को प्रभावित करने वाले कारक कौन हैं? तो कृषि को प्रभावित करने वाले कारकों का नाम बताना है। तो जो हमारी खेती होती है उसको प्रभावित करने वाले जलवायु भी बहुत प्रभावित करती है, भूमि की जो प्रकृति होती है वो भी प्रभावित करती है, बाजार की निकटता, ये, ये सभी जो चीज़ें हैं ये कारक हैं जो कि हमारी जो भूमि होती है जिस पे खेती की जाती है कृषि को ये सब प्रभावित करती हैं। इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। अगला प्रश्न प्रस्तुत है, ध्यान से सुनेंगे कि भारतीय कृषक यानी भारतीय जो किसान है अपनी फसल को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं मानसून का जुआ, क्योंकि भाई जिस हिसाब से मानसून रहेगा उस हिसाब से हमारी फसल होगी। अगर मानसून के ऊपर ही हर चीज़ डिपेंड करती है हमारी फसलें, ठीक है। हालांकि इसमें एक ही ऑप्शन दिया गया लेकिन यही सही ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जल प्राप्त के आधार पर कृषि का प्रकार नहीं, मतलब कि कौन सा ऐसा जो है वो जल प्राप्त के अनुसार कृषि का प्रकार नहीं है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द मानसून कृषि, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि तर, कि तर कृषि वहाँ होती है जहाँ वर्षा होती है, ठीक है, कितने सेंटीमीटर? तो 200 सेंटीमीटर से ऊपर होती है वहीं पर तर कृषि होती है। अगला है कि तर कृषि क्या होती है? तो तर कृषि जो है ना ये, ए, इंडोनेशिया में भी होती है, उत-, ठीक है, उत्तरी पूर्वी यूरोप में भी होती है और श्रीलंका में भी होती है। इसलिए सही जवाब दा होगा तर कृषि इंडोनेशिया, श्रीलंका, यूरोप में होती है। ऑप्शनों में से सही होगा उपयुक्त में से सभी, क्योंकि इन सभी जगहों पर होती है। अगला है कि भारत में आर्द्र कृषि होती है कहाँ पर? तो भारत में जो आर्द्र कृषि होती है, ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो होती है कांप और काली मिट्टी के प्रदेश में, जहाँ पर काली मिट्टी पाई जाती है वहीं पर होती है। अगला कि आर्द्र कृषि वहाँ होती है जहाँ वर्षा कितने सेंटीमीटर होती है? तो आर्द्र कृषि वहाँ होती है जहाँ पर 200 से लेकर 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है। अगला है कि विश्व में मानसूनी प्रदेश में कौन सी कृषि की जाती है? तो विश्व में मानसूनी प्रदेशों में जो कृषि की जाती है उसका नाम है सिंचित कृषि, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि सिंचाई द्वारा कृषि क्षेत्र में वर्षा कितनी होती है? तो सिंचाई द्वारा कृषि क्षेत्र में वर्षा जो होती है वो होती है 50 से सौ सेंटीमीटर सही जवाब बा होगा। अगला है कि सिंचित कृषि होती है कौन सी? तो सिंचित कृषि जो होती है वो होती है मिस्र, चीन, इराक में, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में, पाकिस्तान और में, ठीक है, मेक्सिको में। इसलिए सही जवाब दा होगा क्योंकि इन सभी जगहों पर सिंचित कृषि होती है इन ऑप्शनों में, ठीक है। हमको वही जवाब देना है जो ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सूखी कृषि होती है जहाँ पर वर्षा कितने सेंटीमीटर होती है? 20 से 50 सेंटीमीटर जहाँ पर वर्षा होती है वहीं पर कृषि कौन सी होती है? सूखी कृषि होती है। अगला कि सूखी कृषि को सूखी कृषि की जाने वाली भूमि साधारणता के क्या किस प्रकार की होती है? तो जहाँ पर सूखी कृषि की जाती है, जहाँ पर खेती की जाती है, वो भूमि जो है वो बलुई होनी चाहिए, बलुई मिट्टी होती है। अगला है कि वागाती कृषि क्या है? तो वागाती जो कृषि है वो है गन्ना की, चाय की, रबर कहुआ, कोको की। इसलिए सही जवाब होगा उपरोक्त में से सभी। तो ये होती है वगाती कृषि। अगला है कि बार बार जंगल साफ करके कृषि कार्य करना क्या कहलाता है? तो बार बार जंगल को साफ करके कृषि कार्य करना कहलाता है झूम कृषि के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला कि सीढ़ीदार कृषि की जाती है। तो सीढ़ीदार कृषि जो पहाड़ी इलाकों में की जाती है, तो सीढ़ीदार जो कृषि होती है ये पहाड़ी ढालों पर होती है। सही जवाब आ होगा। अगला है कि निम्न में से कौन ठीक है, सुमेलित मतलब कि इन लोगों को आपको क्या करना है, मैच कराना है, ठीक है। आ से बा से दा। हालांकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं, इग्नोर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि चावल किस प्रकार की जलवायु का पौधा है? तो चावल का मतलब ये हो गया कि धान, धान किस प्रकार की जलवायु का जो पौधा है ये आपको बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, उष्ण आर्द्र का, ठीक है, उष्ण आर्द्र का सौ नंबर सही जवाब। अगला कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में मक्का का प्रमुख प्रयोग किस लिए होता है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में मक्का का जो प्रयोग है वो पशुओं के लिए होता है, पशुओं के बारे में होता है। सही जवाब बा होगा। अगला कि चावल के लिए वार्षिक औसत तापमान आवश्यक होता है कितना? तो चावल के लिए यानी कि धान के लिए वार्षिक औसत तापमान जो आवश्यक होता है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। उन्नीस नंबर का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, चौदह से सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अगला है कि चावल के लिए औसत वार्षिक आय होनी चाहिए यानी कि धान, तो चावल यानी कि धान के लिए औसत वार्षिक आय जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए वर्षा, वार्षिक वर्षा होनी जो चाहिए वो कम से कम 150 से 200 सेंटीमीटर होनी चाहिए वार्षिक वर्षा। बारह नंबर सही जवाब। अगला है कि जैपोनिक एवं इंडिका क्या है? तो जैपोनिक एवं इंडिका जो है वो चावल की किस्में हैं, चावल की वैरायटियाँ हैं। सही जवाब बा होगा।
अगला कि विश्व के फुल चावल उत्पादन का कितना प्रतिशत भाग दक्षिणी पूर्वी एशिया से प्राप्त होता है? तो ये करीब करीब नब्बे प्रतिशत प्राप्त होता है, ध्यान रखेंगे। बहुत खेती करते हैं ग्रामीण एरिया में लोग, तभी इतना ज़्यादा वहाँ से धान गेहूँ हो पाता, तभी गांव शहर के लोग फ्री में, मतलब फ्री का मतलब ये हुआ कि रुपये लेकर ही खरीदते हैं, फ्री का मतलब यह बिना हार्ड वर्क किए खरीद लेते हैं, खाते पीते हैं, ठीक है। अगला है कि चावल की सभ्यता कहा जाता है किसको? तो चावल की जो सभ्यता है, ध्यान रखेंगे, वो कहा जाता है दक्षिणी पूर्वी एशिया को, ठीक है। और अगला है कि चावल उत्पादक देशों को अवरोही क्रम बताना है। तो चावल उत्पादक देशों को अवरोही क्रम जो है वो है चाइना, भारत, इंडोनेशिया, बांग्लादेश। आ नंबर सही जवाब। अगला कि इनमें से कौन जायद की फसल है? तो इनमें से जो जायद की फसल है वो है सब्जियां, ध्यान रखेंगे, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि सीक्यांग नदी घाटी जो चावल उत्पादक प्रमुख क्षेत्र है, यानी धान किस देश में है ये? तो ये जो है वो है चाइना में, यानी कि चीन में। द नंबर सही जवाब होगा। अगला कि थाईलैंड में कितने प्रतिशत भूभाग पर चावल बोया जाता है? तो ध्यान रखना है थाईलैंड में 95% एरिया में भूभाग में धान लगाया जाता है। अगला प्रश्न है कि विश्व के तीन प्रमुख खाद्यान्न में कौन नहीं है? ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर जौ। ठीक है, विश्व के तीन प्रमुख खाद्यान्नों में जो नहीं है वो है जौ। कौन सा सही होगा? जौ सा नंबर। अगला है कि गेहूं किस प्रदेश का प्रमुख खाद्यान्न है? तो गेहूं जिस ठीक है, जिस प्रदेश का प्रमुख खाद्यान्न है, ठीक है, उस प्रदेश का नाम बताना है। बताइए कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको मालूम है तो बेशक बताएं। जवाब शीतोष्ण होगा, द नंबर. ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि गेहूं मुख्य रूप से किस कटिबंध में पैदा होता है? ठीक है, तो इसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं। ठीक है, अगला कि गेहूं के लिए आदर्श तापमान कितना होना चाहिए? तो ध्यान रखेंगे गेहूं के लिए जो आदर्श जो तापमान रहना चाहिए या फिर होना चाहिए दस डिग्री से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस तक। आ नंबर सही जवाब। अगला कि गेहूं के लिए आदर्श वर्षा माना जाता है, तो गेहूं के लिए जो आदर्श वर्षा जो माना जाता है वो माना जाता है पचास से पचहत्तर सेंटीमीटर। अगला है कि मार्क्यूस एवं रिवार्ड किसकी किस्में हैं? तो बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो। मार्क्यूस एवं रिवॉर्ड ध्यान रखेंगे। ये आपका जो है गेहूँ से संबंधित है, गेहूँ की किस्में से सही जवाब सा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि विश्व का सर्वाधिक गेहूँ उत्पादन कहाँ पर होता है? तो विश्व में सर्वाधिक गेहूँ जो उत्पादन है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, वो होता है चाइना में, सही जवाब होगा द नंबर, ठीक है, बताइए कमेंट सेक्शन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि ऑस्ट्रेलिया के किस प्रांत में गेहूं की सर्वाधिक कृषि की जाती है? की जाती है न्यू साउथ वेल्स में। अगला प्रश्न है कि गन्ने की कृषि के लिए औसत तापमान, तो गन्ने की कृषि के लिए औसत जो तापमान है, ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। तो आपको छत्तीस नंबर प्रश्न दिख रहा है, इसका तो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर अट्ठारह डिग्री से पैंतीस डिग्री सेल्सियस तक, बारह नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि गन्ने के लिए औसत वार्षिक वर्षा कितनी होनी चाहिए? तो गन्ने के लिए औसत वार्षिक जो वर्षा है यानी कि बारिश है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, वो ब्राज़ील, भारत, चीन में, ठीक है, सब है गन्ना उत्पादक देशों के आरोही क्रम, ठीक है। और वहीं पर एक क्वेश्चन है कि गन्ने के लिए औसत वार्षिक वर्षा कितनी होनी चाहिए? तो सही जवाब इसका आपको बताना है, कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अड़तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ब्राज़ील, भारत, चीन, सा नंबर। अगला है कि ठीक है, गुड़ खांड क्या होता है? तो सही जवाब इसका होगा गुड़ खांड जो है वो ब्राज़ील, एक मिनट, गुड़ खांड जो होता है वो गन्ने से प्राप्त होने वाली चशनी को बोला जाता है। द नंबर सही जवाब होगा। अगला के क्षेत्रफल की दृष्टि से गन्ने में प्रयुक्त सर्वाधिक क्षेत्रफल किस देश में पाया जाता है? ठीक है, तो सही जवाब इसका बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो। सर्व, ठीक है, सही उत्तर होगा बा नंबर भारत में। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कपास का प्रयोग किया जाता है किस चीज़ के लिए? तो कपास का जो प्रयोग है आप लोग जानते हैं वस्त्र के लिए किया जाता है, कपड़ों के लिए, ध्यान रखें, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है। अगला कि कपास के उत्पादन के लिए आवश्यक वर्षा कितनी होनी चाहिए अगर आप ये खेती कर रहे हैं तो? तो सही जवाब इसका हो जाएगा पचहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आवश्यक वर्षा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि छोटे रेशे वाली कपास को क्या कहा जाता है? तो छोटे रेशे वाली कपास को जो कहा जाता है उसका नाम है भारतीय कपास, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि लंबे रेशों वाले कपास को क्या कहा जाता है? तो लंबे रेशों वाले कपास को जो कहा जाता है, देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ओके, अगला प्रश्न है कि लंबे रेशों वाले कपास को आ, कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, सागरीय द्वीपीय कपास कहा जाता है। अगला कि कपास के प्रमुख उत्पादक देश कौन से हैं? ठीक है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है तो वो है भारत, चीन, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका।
अगला कि मक्के की कृषि के लिए आदर्श तापमान है। मक्के के कृषि के लिए आदर्श तापमान है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए। जवाब होगा पच्चीस degree Celsius to thirty degree Celsius. इसका सही जवाब होगा द नंबर. अगला है कि मक्का उत्पादक देशों का सही क्रम बताइए। तो मक्का उत्पादक देशों का जो सही क्रम है स्टेप बाय स्टेप ध्यान रखेंगे, वो है संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, ब्राज़ील, ठीक है, यही सही जवाब होगा। अगला है कि निम्न में से विश्व, निम्न में से विश्व के किस भाग में कठोर वसंतकालीन गेहूं बोया जाता है? ठीक है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही जवाब इसका होगा संयुक्त राज्य अमेरिका। एक मिनट, हाँ, निम्न में से विश्व के किस भाग में राठौर वसंतकालीन गेहूं बोया जाता है? ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो। कनाडा और उत्तरी अमेरिका, वन नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि निम्न में से कौन देश अपने उत्पादन, निम्न में से कौन देश अपने उत्पादन का दो तिहाई गेहूं निर्यात करता है? ठीक है, तो सही जवाब इसका आपको बताना है कमेंट सेक्शन में अगर मालूम है तो। सही जवाब है कनाडा, ठीक है, कनाडा। अगला प्रश्न है कि ब्राज़ील में स्थित सेवा क्या है? तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर बताइए कमेंट सेक्शन में, इसमें ऑप्शन नहीं दिए गए, नीचे दिए गए हैं। तो सही जवाब इसका होगा फिलहाल सघन भूमध्य रेखीय वन, ठीक है, सघन भूमध्य रेखीय वन, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतने फिफ्टी क्वेश्चन हम आपको बताएँ और उसका उत्तर बताएँ, और काफ़ी हेल्पफुल वीडियो रही। और आ, आप लोगों के एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट. और इसमें दिए गए क्वेश्चन जरूर तैयार कर लीजिएगा। और एक ट्रिक है मैं आपको बता दे रहा हूँ, जिन जिन भी क्वेश्चन का उत्तर अगर आपको नहीं मालूम है उनका उत्तर अगर आप देना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उसमें लास्ट में एक ऑप्शन दिया जाएगा आ बा सादा, ठीक है, बा भी हो सकता है, दा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ए, आपको ध्यान देना है, लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना चाहिए। इस प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है तो जैसे कि क्वेश्चन के लास्ट में उपरोक्त में से सभी, इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, ये दिया गया है, तो आपको यही वाला सिलेक्ट करना है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रही। अगर आपको ये चाहिए पूरी पूरी पीडीएफ तो आप हमें Telegram व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिएगा, तो हम पूरे के पूरे हंड्रेड क्वेश्चन एंड आंसर की एमसीक्यू पीडीएफ बना के आपको सेंड कर देंगे Telegram व्हाट्सएप पे, तो वहाँ पर डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद उसको आप लोग प्रिपेयर करिएगा, ठीक है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।